तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बता रहा हूँ Samsung Galaxy में जो वर्चुअल रैम वाला ऑप्शन आया था, जो कि one U I four point zero में रोल आउट कर दिया गया, जिसके बारे में मैंने पहले वीडियो बना के बताया हुआ है। आज आपको बताने वाला हूँ दोस्तों one U I four point one update होने के बाद उसमें बहुत अच्छे नए फीचर को ऐड कर दिया गया है। अब आपकी जो वर्चुअल रैम की मेमोरी है आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं कि कितनी आपके मोबाइल की स्टोरेज है जो वर्चुअल रैम में कन्वर्ट हो जाए। तो ये फीचर आपको कहाँ मिलेगा, कैसे यूज करना है, तो आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, आपको बताने वाला हूँ वर्चुअल रैम के बारे में, नए अपडेट के बारे में, बोल सकते हैं नए फीचर के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलता है device and battery and device care वाला ऑप्शन, आपको उसके अंदर जाना है। उसके अंदर जाने के बाद आपको जाना ही है मेमोरी वाले ऑप्शन पे। आप जैसे ही मेमोरी वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आप देखेंगे आपको एक नया यहाँ पर फीचर मिल रहा होगा, देखिएगा रैम प्लस करके, जो कि पहले आपको ऊपर मिलता था, अब आपको यहाँ पर नीचे मिल रहा है, जो कि मुझे आप देख सकते हैं कि मेरे यहाँ तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर टू जी बी, फोर जी बी और सिक्स जी बी की आपको वर्चुअल रैम यहाँ पर आप कन्वर्ट कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट ये फोर जी बी की रैम कन्वर्ट हो गई। अगर मुझे लगता है कि यार मुझे टू जी बी ही चाहिए वर्चुअल रैम में, तो मैं टू जी बी भी सिलेक्ट कर लूंगा, और मुझे लगता है कि यार मुझे ज़्यादा चाहिए तो मैं यहाँ पर छः जी बी ले सकता हूँ। बाय डिफॉल्ट वो फोर जी बी रहता है। तो मैं आपको इसको यूज़ करके दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ यहाँ पर स्टोरेज में। स्टोरेज में जाने के बाद मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास टोटल एक सौ सात जी बी पूरी फुल है, और यहाँ पर आप देखेंगे सिस्टम मेरे, मेरे सिस्टम मेमोरी twenty one point sixty nine G B की है, और यहाँ पर सब मेरा एक जो मेरी फ्री स्पेस है लगभग एक सौ सात और एक सौ अट्ठाईस, मतलब एक सौ मेरे पास दस ग्यारह जी बी या इक्कीस जी बी मेरे पास यहाँ पर फ्री है। अब मैं यहाँ पर उसको कर रहा हूँ यहाँ पर सिक्स जी बी में कन्वर्ट। जैसा कि मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ ताकि आपको समझाने में बाद में समझ में आएगा सही से। तो मैंने इसका स्क्रीनशॉट यहाँ से ले लिया। अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ वापस मेमोरी में। मेमोरी में आने के बाद आपको कन्वर्ट करके बताता हूँ। अब मैं यहाँ पर इसको कर लेता हूँ छः जी बी रैम में, ताकि मेरा मोबाइल बहुत फास्टली चले और कोई भी वहाँ पर लैगिंग ना हो। तो मैंने यहाँ छः जी बी कन्वर्ट करूँगा तो वो जब भी मैं यहाँ पर रैम को चेंज करूँगा तो वो आपसे रिस्टार्ट मोबाइल करने को बोलेगा। तो मैं इसको रिस्टार्ट कर लेता हूँ। रिस्टार्ट होने के बाद मैं आपको लेके चलूँगा स्टोरेज में कि इसके स्टोरेज होने के बाद कितनी आपके सिस्टम में मेमोरी यूज़ होती है और उसके बाद आपका मोबाइल कैसे चलता है। तो उसको होने देते हैं रिस्टार्ट। तो फाइनली ये हो चुका है रिस्टार्ट। अब मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से अनलॉक। अनलॉक ये रिस्टार्ट होने में पाँच सौ दस मिनट लेगा, क्योंकि वो रैम में कन्वर्ट करेगा आपकी सिस्टम मेमोरी को, तो थोड़ा टाइम ले सकता है। तो उसको होने दीजिएगा, जितना भी टाइम ले रहा हो तो उसको प्रोसेस होने दीजिएगा। अभी हो चुका है मेरा ऑन। मोबाइल ऑन करने के बाद मैं आपको यहाँ पर ले जाता हूँ वापस सेटिंग पे। यहाँ सेटिंग पे जाने के बाद मैं आपको यहाँ पर ले चलता हूँ स्टोरेज वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर आ गए बैटरी एंड डिवाइस केयर पे। बैटरी एंड डिवाइस केयर पे जाने के बाद मैं वापस आपको ले चलता हूँ यहाँ स्टोरेज वाले ऑप्शन पे। मैंने वहाँ छः जी बी पे कन्वर्ट कर दिया था। अब यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास एक सौ सात जी बी ही यूज़ बता रहा है और यहाँ पर सिस्टम पे एक जी बी, मतलब आपके जो मेमोरी है उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
आपकी मेमोरी कम हो ज़्यादा उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस आपके मोबाइल की जो स्पीड है वो वहाँ पर आपकी बढ़ जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अब सिक्स जी बी पे इसको सेलेक्ट कर लिया है और अब मेरा मोबाइल जो कि स्पीड में यहाँ पर आ जाएगा। मतलब कि बहुत अच्छा ये वाला फीचर दे दिया गया है। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा मोबाइल यूज़ करते हैं या बहुत ज़्यादा ऐप जो कि बैकग्राउंड में यूज़ करते हैं तो उनके लिए ये वाला फीचर बहुत ही कमाल का है। इससे उनके मोबाइल की स्पीड कम नहीं होगी। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. अगर आपको लगता है आपके मोबाइल को वापस आपको फोर जी बी पे करना है तो आपको सिंपल यहीं पर वापस जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद वापस बैटरी एंड डिवाइस केयर पे जाना है, मेमोरी पे जाना है और एंड वहाँ पर जाके आपको फोर जी पे सिलेक्ट कर देंगे, मोबाइल आपका रिस्टार्ट होगा और वापस फोर जी पे सिलेक्ट हो जाएगा। यार मेरा मोबाइल तो यहाँ पर इसके बाद बहुत अच्छा फास्ट चल रहा है। उम्मीद है कि आपको भी ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।